अब तक हमने देखा कि हमने वेब डिजाइनिंग क्यों स्टार्ट किया उसका क्या मोटो था और उसके बाद हमने एक वीडियो में देखा कि हम क्लासरूम के एप पे इसको कैसे यूज करेंगे अब हम इसमें आगे जानते हैं कि वेब डिजाइनिंग में हमारा स्लेबस क्या है तो सबसे स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले तो हमें आपको यह बता दे कि वेब डिजाइन और वेब डिवलपमेंट यह दोनों होते क्या हैं बहुत से लोग यह जानते हैं क वेब डिजाइनिंग और वेब डिवलेपमेंट दोनों एक ही होता है बट ऐसा नहीं होता है वेब डिजाइनिंग और वेब डिवलेपमेंट में अंतर होता है वेब डिजाइनिंग जो होता है वो बैसिकली क्या बनाता है एक लेयाउट बनाता है जो की ग्राफिक, लोगो, बैनर इन सबसे उले के UI, user interface को create करता है तो बैसिकली इसमें वेब डिजाइनिंग के लिए creativity का होना बहुत जरूरी होता है इसमें जो package बैसिकली यूज होते हैं वो होता है Photoshop और Illustrator Photoshop बैसिकली वेब लेयाउट और UI डिजाइन करने के लिए बन होता है और Illustrator है जैसे कि आपको वेक्टर इमेज क्रिएट करने हो ग्राफिक करने हो लोगो करने हो तो इसके लिए हमारा Illustrator यूज होता है तो वेब डिजाइनिंग में basically creativity का होना बहुत ज़रूरी होता है और वेब डिजाइनर हमारे website डिजाइनिंग के लिए बहुत ही आहम रोल प्ले करता है जिससे की वेब डिजाइन कैसा दिखेगा वो पूरी तरह से जो जिम्मेदारी होती है वेब डिजाइनर की होती है clear अब हम बात करते हैं वेब डिजाइनर की जो की वेब डिजाइन करता है चुकि Graphic हमारा Start and Bud Design हो चुका है, UI डिजाइन हो चुका है, तो उसमें अब हमें back end में coding करने के लिए जिससे की वो सारे function active हो, walking position में आए तो उसके लिए हमें web development की जरूरत होती है, जो web developer होता है, उसको programming language की जनकारी होने बहुत ही जरूरी होती है, क्योंकि वो back end में उन सारो चीजों पर programming करेगा, जिसकी वज़े से वो आपका layout active होगा, तो जो programming language जो हमारे web development में यूज होता है, वो होता है, जैसे basic label पर HTML, CSS, JavaScript and boot steps, ओके, तो web designer और web development, web designing front end में काम करता है, web developer, basically हमारा backend में, web designing में creativity होता है, और web development, long time काम करने की capability, बोथ हर अलग-अलग role है सब दोनों का, लेकिन दोनों मिलके ही काम जो करते हैं, उसी से हमारे website design होती है, तो बतल दोनों का role होना बहुत ही ज़रूरी होता है, इन market value के साथ देखा है, दोनों की salary दोनों का जो status होता है, ज़्यादा difference नहीं होता है, और दोनों की demand आलएड़ी हमें market बन नहीं ही रहती है, अब ही जो हम आपको आगे पढ़ाएंगी courses, उसमें हमने तीन label पे इसको web designing को divide किया हुआ है, तो first label जो हमारा है, वो basically beginner है, second है intermediate label and third है advanced, जिसको professional label ही गोल सकते हैं तो हम जो course आपको बताएंगे, वो step by step बताएंगे, तो first phase में हम लोग जो चलेंगे, वो हम beginners लेकर चलेंगे, तो आप में बहुत ऐसे लोग होंगे, जो कि कभी भी web development के बारे में बस सुना होगा, बट उसके बारे में कुछ किया नहीं होगा, कुछ लोग ऐसे होंगे, जो वेब डिजाइनिंग भी करते होंगे, ठीक है, तो हम एक स्टार्टिंग से लेकर चलना है, तो हम phase 1 से चल रहे हैं, जिनको कुछ नहीं मालूम है, वेब डिजाइनिंग के बारे में, कि कैसे क्या होता है, तो हमारा जो वीडियो से, ये पूरी सीरीज, अभी ये चल रहा है बीगनर के लिए, ठीक है, जिनको की BSC Computer पता है, तो अब आगे बढ़ते हैं कि इस लैब बस जो है हमारा बीगनर का, उसमें हम क्या-क्या content रखेंगे, तो सबसे पहले तो हम ये बता हैंगे कि वेब साइट होती क्या है, ठीक है, डोमेन क्या होता है, होस्टिंग क्या होती है, होस्टिंग कितने टाइप क्यों होती है, उसके बाद SSL क्या होता है, SEO क्या होता है, SMA क्यों होता है, उसके बाद HTML, Languages, CSS, इन सारी चीजों को हम, one by one सारी चीज़े आपको कराते जाएंगे, खुल मिलाके, एक basic web development का जो package होता है, वो हम आपको देंगे, जिससे कि आप practical way में, theoretical way में साथ-साथ काम करेंगे, ठीक है, तो इन सारे चीजों को लेके हम step by step चेलेंगे, जो कि beginner level पे काम आएगा, जिससे कि आप इन चीजों को अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है, अब बात करते हैं कि हमें कौन सा ऐसा tool चाहिए, जो कि web designing में काम आने चाहिए, तो तो desktop होगा, या फिर laptop होगा, अगर desktop है, laptop है, सबसे पहले तो आपको गूगल पे जाके आपको एक browser डाउनलूड करना होगा, वो browser आप कोई भी browser ले सकते हो, अगर आपको पास chrome है, ठीक है, mozilla है, या फिर आपको पास safari है, वो पेरा है, कोई भी आप browser लीजिए, उस browser को आ desktop में install करिए, और secondary क्या है कि हमें programming करने के लिए text editor का यूज करना है, text editor में आप basically by default notepad का भी उच कर सकते हैं, but मैं चाहूंगा कि आप उसमें notepad plus plus होता है, वो मैं उसको बिता रहा हो कि कैसे install करना है, उसको आप Google से जाके download कर सकते हैं, दूसरा जो हमारा इसमें text editor होता है वो sublime होता है, वो भी optional है, उसको भी ले जाके use कर सकते हैं, तो कोई भी आप text editor अपने हिसाब से, जो आपको suitable हो, उसको आप इसमें use करेंगे, इसके बारे में ज्यदा description की, ये basically notepad और notepad plus में क्या अंतर होता है, तो इसके लिए मैं i button पे आप पो link दे दूँगा, और description म भी वहां से आप जाके देख सकते हैं, उस वीडियो को जिससे पता चल जाएगा कि हम क्यो notepad plus plus को recommend कर रहे हैं, तो आप इन सारी चीजों को basically download करके install कर लेजिए, चुकि हमारे classes start हो गई है, तो जो भी आपके friends हो, या फिर आपके जो जानने वालो जो web designing में या web development में उनक को आप यह forward करिए, क्योंकि हमारे classes को join करें, आप अपनी कोई भी प्रतिकिरिया हो, कोई भी सुझाओ, कोई भी query हो, आप अपारे classroom पे अपना comment कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे comment section disable है, thank you so much, आप हमारे साथ बने रहने के लिए, आपका दिन सुप,